हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pariksha Plan में। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और सामाजिक अध्ययन के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने गांधी महाराज की जय का नारा दिया? पहला विकल्प है मिल मजदूरों ने, दूसरा है चाय बागान मजदूरों ने, तीसरा है नील की खेती करने वाले मजदूरों ने और चौथा है किसानों ने। तो गांधी महाराज की जय का नारा दिया चाय बागान के मजदूरों ने, बी विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर जनरल थे? पहला विकल्प है जवाहरलाल नेहरू, दूसरा है सी राजगोपालाचारी, तीसरा विकल्प है सरदार वल्लभ भाई पटेल और चौथा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय गवर्नर सी राजगोपालाचारी थे, बी विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, कथन ए बी सी एक ग्रह की विशेषताओं का वर्णन करते हैं, उस ग्रह की पहचान करें। लिखा है, सूर्य से दूरी के हिसाब से तीसरा ग्रह है, आकार में यह पांचवा ग्रह है, यह ध्रुवों के पास थोड़ी चपटी है। तो यह विशेषता पृथ्वी की है, डी विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, जब भ्रंशोत्थ पर्वतों का निर्माण होता है तब, पहला विकल्प है बहुत बड़ा भाग टूट जाता है, दूसरा है बहुत बड़ा भाग विस्थापित हो जाता है, तीसरा है बहुत बड़ा भाग एक ही समय में टूटता और विस्थापित होता है और चौथा है भूमि का केवल छोटा सा भाग ही टूटता या विस्थापित होता है। तो इस प्रश्न में सी विकल्प सही है, बहुत बड़ा भाग एक ही समय में टूटता और विस्थापित होता है। अगला प्रश्न है, यदि आप गोपा घास के मैदान व हिमनद देखना चाहते हैं तो आपको निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश की यात्रा करनी होगी? पहला विकल्प है हिमाचल प्रदेश, दूसरा है जम्मू कश्मीर, तीसरा है लद्दाख और चौथा है असम। तो इस प्रश्न में तीसरा विकल्प सही है, लद्दाख। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा देश सहारा रेगिस्तान में स्थित नहीं है? पहला विकल्प है अल्जीरिया, दूसरा विकल्प है माली, तीसरा विकल्प है नाइजर और चौथा विकल्प है जाम्बिया। तो सहारा रेगिस्तान में स्थित नहीं है जाम्बिया, डी विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, लू निम्नलिखित में से किस प्रकार की पवन का उदाहरण है? पहला विकल्प है स्थानीय पवनें, स्थायी पवनें, दूसरा है मौसमी पवनें, तीसरा है स्थानीय पवनें और चौथा है ध्रुवीय पवनें। तो लू जो है वह स्थानीय पवनें हैं, सी विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा खनिज काला सोना कहलाता है?
पहला विकल्प है पेट्रोलियम, दूसरा है कोयला, तीसरा है प्राकृतिक गैस और चौथा है मैग्नीज। तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है पेट्रोलियम, इसे ही काला सोना कहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस उद्योग को आधुनिक उद्योगों का मेरुदंड कहा जाता है? पहला विकल्प है इस्पात व स्टील उद्योग, दूसरा है सूती वस्त्र उद्योग, तीसरा है रसायन उद्योग और चौथा है ऑटोमोबाइल उद्योग। तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है इस्पात व स्टील उद्योग। अगला प्रश्न है, मिल्पा, रोका और लद्दांग निम्न में से किस प्रकार की कृषि के अन्य नाम हैं? पहला विकल्प है स्थानांतरी कृषि, दूसरा है मिश्रित कृषि, तीसरा है रोपण कृषि और चौथा है वाणिज्यिक कृषि। तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है स्थानांतरीय कृषि। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पंचायत की आमदनी का स्रोत नहीं है? पहला विकल्प है घरों एवं बाजारों पर लगाए जाने वाले कर, दूसरा है समुदाय के काम के लिए मिलने वाला दान, तीसरा है विभिन्न सरकारी विभागों द्वारा चलाई गई योजनाओं की राशि और चौथा विकल्प है पंचायत सचिव की निजी संपत्ति पर किराया। तो इस प्रश्न में डी विकल्प इसका उत्तर होगा, पंचायत सचिव की निजी संपत्ति पर किराया, यह पंचायत की आमदनी का स्रोत नहीं है। अगला प्रश्न है, नगर निगम के चुनाव के उद्देश्य से गठित किए गए क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों को के रूप में जाना जाता है। पहला विकल्प है परिषद, दूसरा है वार्ड खंड, तीसरा है खंड और चौथा है क्षेत्र। तो इस प्रश्न में बी विकल्प सही है, वार्ड खंड। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा क्षेत्र भारत में सबसे ज़्यादा रोजगार प्रदान करता है? पहला विकल्प है प्राथमिक, दूसरा है द्वितीयक, तीसरा है तृतीयक और चौथा है गिग इकोनॉमी। तो भारत में सबसे ज़्यादा रोजगार प्रदान करता है प्राथमिक, पहला विकल्प इसमें सही है। प्राथमिक क्षेत्र में कौन कौन से आते हैं? कृषि, खनन, मत्स्य पालन, वानिकी, डेयरी, ये सभी प्राथमिक क्षेत्र के उदाहरण हैं। पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, मौसमी बेरोजगारी निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया के साथ जोड़ी जा सकती है? पहला विकल्प है खेती, दूसरा है दुग्ध सहकारिता, तीसरा है कॉल सेंटर और चौथा है चीनी मिट्टी के बर्तन बनाना। तो मौसमी बेरोजगारी कृषि के साथ जोड़ी जा सकती है, पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, एक लोकतांत्रिक सरकार का आधारभूत सूचक है का होना लागू करना, इसमें फिल करना है। तो इसमें दूसरा विकल्प सही है, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का लागू होना। अगला प्रश्न है, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम में वर्ष 2005 में किए गए बदलाव महिलाओं को किस तरह लाभान्वित करेगा? पहला विकल्प है, यह महिलाओं को माता पिता की संपत्ति में बराबर हिस्सा दिलाता है। दूसरा है, यह पुत्रों की तुलना में पुत्रियों को अधिक हिस्सा दिलाता है। तीसरा है, यह सारी संपत्ति पुत्रियों के नाम हस्तांतरित करता है। और चौथा है, यह पारिवारिक संपत्ति बंटवारे में पुत्रियों को पुत्रों के ऊपर प्राथमिकता देता है। तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है, यह महिलाओं को माता पिता की संपत्ति में बराबर हिस्सा दिलाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा का अध्यक्ष था? पहला विकल्प है C Rajagopalachari, doctor B R Ambedkar, तीसरा है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और चौथा विकल्प है जवाहरलाल नेहरू। तो संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष पूछे गए हैं, सी विकल्प सही है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत का एकमात्र भारतीय गवर्नर जनरल था? पहला विकल्प है डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, दूसरा विकल्प है वी पट्टाभी सीतारमैया, तीसरा विकल्प है टी टी कृष्णामाचारी और चौथा है सी राजगोपालाचारी। तो इस प्रश्न में सी विकल्प सही है। अभी ये प्रश्न दूसरे तरीके से पूछा गया था, इसमें पूछने का तरीका अलग है। डी विकल्प इसमें सही है, सी राजगोपालाचारी। अगला प्रश्न है, भारत का संविधान कब अपनाया गया था? पहला विकल्प है अगस्त, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, दूसरा है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस, तीसरा है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास और चौथा है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। तो भारतीय संविधान कब अपनाया गया था पूछा गया है। सी विकल्प सही है, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। लागू कब किया गया था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने भारत की रियासतों को एकीकृत करने में निर्णायक भूमिका निभाई थी? पहला विकल्प है जवाहरलाल नेहरू, दूसरा विकल्प है सरदार वल्लभ भाई पटेल, तीसरा विकल्प है डॉक्टर बी आर अंबेडकर और चौथा विकल्प है सी राजगोपालाचारी। तो इस प्रश्न में बी विकल्प सही है, सरदार वल्लभ भाई पटेल। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान की समवर्ती सूची के मामलों में कार्य करता है? पहला विकल्प है केंद्र सरकार और राज्य सरकारें, दूसरा विकल्प है राज्य सरकारें और स्थानीय सरकारी निकाय, तीसरा है केंद्र शासित प्रदेश और चौथा है स्थानीय सरकारी निकाय। तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है, केंद्र सरकार और राज्य सरकारें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत की संविधान सभा में मसौदा समिति के अध्यक्ष थे? पहला विकल्प है सी राजगोपालाचारी, दूसरा विकल्प है डॉक्टर बी आर अंबेडकर, तीसरा विकल्प है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और चौथा विकल्प है जवाहरलाल नेहरू। तो मसौदा समिति के अध्यक्ष थे doctor B R Ambedkar, B विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, अठारहवीं सदी में किसके नेतृत्व में बंगाल धीरे धीरे मुगल नियंत्रण से अलग हो गया? पहला विकल्प है मुर्शिद कुली खान, दूसरा विकल्प है नादिर शाह, तीसरा विकल्प है अली वर्दी खान और चौथा विकल्प है बुरहान उल मुल्क। तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है मुर्शिद कुली खान। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस गवर्नर जनरल ने फैसला किया कि बहादुर शाह जफर आखिरी मुगल सम्राट होंगे और उनकी मृत्यु के बाद किसी भी वंशज को शासक के रूप में पहचाना नहीं जाएगा? पहला विकल्प है लॉर्ड डलहौजी, दूसरा विकल्प है विलियम बेंटिक, तीसरा विकल्प है लॉर्ड कैनिंग और चौथा विकल्प है लॉर्ड कार्नवालिस। तो इस प्रश्न में तीसरा विकल्प सही है लॉर्ड कैनिंग। अगला प्रश्न है, किस गवर्नर जनरल ने अवध के ऊपर ब्रिटिश कानून आरोपित किया? पहला विकल्प है लॉर्ड रिपन, दूसरा विकल्प है लॉर्ड कैनिंग, तीसरा विकल्प है लॉर्ड डलहौजी, चौथा विकल्प है लॉर्ड माउंटबेटन। तो इस प्रश्न में तीसरा विकल्प सही है लॉर्ड डलहौजी। अगला प्रश्न है, कानपुर के किस शासक ने खुद को पेशवा कहा? पहला विकल्प है नाना साहब, दूसरा विकल्प है बाजीराव प्रथम, तीसरा विकल्प है बाजीराव द्वितीय और चौथा विकल्प है बहादुर शाह जफर। तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है नाना साहेब। अगला प्रश्न है, एडुसेट से क्या अभिप्राय है? पहला विकल्प है रॉकेट जिसका उपयोग मानव निर्मित उपग्रहों को सूर्य की कक्षा में स्थापित करने के लिए किया जाता है। दूसरा विकल्प है सौर मंडल में खोजा गया एक नया उपग्रह। तीसरा विकल्प है एक क्षुद्र ग्रह जो मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच पाया जाता है। और चौथा विकल्प है एक मानव निर्मित भारतीय उपग्रह। तो इस प्रश्न में डी विकल्प सही है, एक मानव निर्मित भारतीय उपग्रह। इसे कब लॉन्च किया गया था? तो इसे 20 सितंबर 2004 को लॉन्च किया गया था। अगला प्रश्न है, पंचवाड़ी और बीजक में निम्नलिखित में से किस महान हस्ती के छंद और विचारों को संरक्षित किया गया है? पहला विकल्प है मीराबाई, दूसरा है कबीर, तीसरा है गुरु नानक और चौथा विकल्प है रविदास। तो पंचवाड़ी और बीजक में कबीर के छंद और विचारों को संरक्षित किया गया है। दूसरा विकल्प सही है कबीर दास। अगला प्रश्न है, एलोरा की गुफा का भित्ति चित्र जिसमें विष्णु को नरसिंह अर्थात पुरुष सिंह के रूप में दिखाया गया है, किस काल की कृति है? पहला विकल्प है गुर्जर प्रतिहार काल, दूसरा है राष्ट्रकूट काल, तीसरा है चालुक्य काल और चौथा है गुप्त काल। तो इस प्रश्न में बी विकल्प सही है, राष्ट्रकूट काल। अगला प्रश्न है, आखिरी प्रश्न है ये आज का, निम्नलिखित में से कौन सा संगठन उपनिषद में आस्था रखता है? पहला विकल्प है ब्रह्म समाज, दूसरा है रामकृष्ण मिशन, तीसरा है सत्य शोधक समाज और चौथा है सेवा समाज। तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है ब्रह्म समाज।
तो आज की वीडियो में कुल तीस प्रश्न थे। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। किसी भी प्रश्न में डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।